Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको butterfly sleeve baby top बनाना बताऊंगी। तो ये मैंने डेढ़ मीटर जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और सिर्फ एक मीटर मैंने अस्तर का फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम अस्तर पर कटिंग करेंगे। तो अस्तर को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने अठारह इंच की रखी है। मेन फैब्रिक में हम लंबाई बढ़ाएंगे। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए छः इंच पर निशान लगाएंगे। शोल्डर के लिए हमें छः इंच पर निशान लगाना है और आर्म होल की लेंथ के लिए भी मैं छः इंच पर ही निशान लगाऊंगी। छः इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। अभी बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी। और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान मैं बारह इंच पर लगाऊंगी कमर की चौड़ाई के लिए। और यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो आपकी बेबी की जो भी कमर की चौड़ाई है उसका चौथा भाग करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। और नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है और दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे। इसमें हम बोटनेक गला बनाएंगे। तो गले की चौड़ाई के लिए हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए मैं साढ़े तीन इंच पर निशान लगाऊंगी और पीछे की गले की लंबाई के लिए दो इंच पर निशान लगाऊंगी। और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की कटिंग कर देनी है। तो मैंने कटिंग कर दी है। अभी मैंने ये फ्रंट का पार्ट लिया हुआ है और जहाँ पर हमारा आर्म होल है वहाँ पर हम पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। जहाँ पर हमने आर्म होल कट किया है वहाँ पर हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है और दूसरी साइड का जो आर्म होल है वहाँ पर भी हम पाँच इंच पर ही निशान लगा लेंगे।
और जो हमने निशान लगाया है वहाँ पर हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। इस तरह से हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है फ्रंट पार्ट में। इस तरह से हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है और इसे हम कुछ इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम मेन फैब्रिक को कट करेंगे। अभी पहले हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे। अभी हम मेन फैब्रिक पर इसकी कटिंग करेंगे। तो मैंने जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और देखिए इस तरह से पहले मैंने इसे डबल फोल्ड किया हुआ है। ऊपर से इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। इसे हम एक और बार फोल्ड करेंगे तो ये फोर लेयर हो जाएगी। और जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी बंद वाली साइड है। और नीचे से इसकी जो दोनों साइड है वो खुली हुई है। इस तरह से इसे मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने बाईस इंच की रखी है और ऊपर से जो इसकी चौड़ाई है वो चौदह इंच की है। तो जितनी भी आपकी टॉप की चौड़ाई है उससे चार या पाँच इंच फैब्रिक आपको एक्स्ट्रा लेना होगा प्लेट्स लगाने के लिए। अभी जहाँ पर हमारी ओपन वाली साइड है यानी कि खुली हुई साइड है वहाँ पर हमें टॉप का पार्ट रखना है और इसका जो आर्म होल है उसे हमें ऐसे ही ड्रॉ कर लेना है। जितना भी हमारा आर्म होल वाला पार्ट है उसे हमें ऐसे ही ड्रॉ कर लेना है और साइड से भी हम इसे ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसे हम हटा देंगे। तो जितना फैब्रिक बचता है उतनी हमें प्लेट्स लगानी है, तो कम से कम हमारा पाँच इंच तक फैब्रिक एक्स्ट्रा होना चाहिए। अभी इसे हम हटा देंगे और जो हमने आर्म होल ड्रॉ किया है उसे हमें कट कर देना है और साइड से भी हम इसे कट कर देंगे। देखिए मैंने कट कर दिया है। अभी ऊपर से जो इसकी बंद वाली साइड है उसे भी हमें कट कर देना है। ऊपर की तरफ से जो हमारा बंद वाला साइड है उसे भी हम कट कर देंगे। तो ये दो पीस हो जाएंगे फ्रंट और बैक के लिए, कुछ इस तरह से। अभी जितना भी फैब्रिक हमने अस्तर का अंदर की तरफ फोल्ड किया था बिल्कुल उसी शेप की हमें मेन फैब्रिक की पट्टी कट कर लेनी है। जितना फैब्रिक हमने फोल्ड किया था उतनी ही हमें पट्टी कट करनी है। तो इसमें हम पहले ड्रॉ कर लेंगे नेक को। तो पहले हम फ्रंट का नेक ड्रॉ कर लेंगे और इसे कट कर देंगे। इसी तरह से हमें बैक का नेक भी कट कर लेना है। ये पट्टी हम ऊपर की तरफ अटैच करेंगे इस तरह से। तो पट्टी को हमें उल्टी तरफ से रखना है अस्तर के ऊपर और इसके गले पर हम सिलाई लगाएंगे। और इसी तरह से हम बैक पार्ट के लिए भी पट्टी कट कर लेंगे और बैक का नेक इसके ऊपर रखते हुए हमें इसे एज it is ऐसे ही नेक ड्रॉ कर लेना है और इसे कट कर देना है। इस तरह से हमें फ्रंट का नेक और बैक का नेक अलग-अलग रखते हुए हमें पट्टी को कट करना है।
और इसका नेक भी हम कट कर लेंगे। और इसे भी हमें उल्टी साइड से ही रखना है और इसके गले पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ध्यान रहे, सिलाई हमें सिर्फ गले के ऊपर ही लगानी है। फ्रंट और बैक दोनों नेक के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगाने होंगे। उसके बाद हम इस पट्टी को सीधी साइड पर पलट देंगे और पलटने के बाद हम इसके ऊपर कवर सिलाई लगा लेंगे। और फ्रंट नेक पर भी हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे और कट लगाने के बाद हमें पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है और पलटने के बाद हम इसके ऊपर भी कवर सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसमें कवर सिलाई लगा दी है, फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी जो हमने पट्टी अटैच की है वहाँ पर हम मेन फैब्रिक को अटैच करेंगे। अभी ये मैंने मेन फैब्रिक का पार्ट लिया हुआ है। अभी जो हमने पट्टी अटैच की है बिल्कुल उसके ऊपर ही हमें इस पार्ट को अटैच करना है। तो जो हमारा आर्म होल है उसे हमें आर्म होल के साथ मिलाना है और पहले हम इसमें पिंस लगा लेंगे। तो बॉटम का पार्ट हमें उल्टा रखना है और दूसरी साइड के आर्म होल के साथ भी हमें दूसरी साइड का आर्म होल मिलाना है और इसके ऊपर हम पिंस लगा लेंगे। उसके बाद अंदर की तरफ जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसकी हमें प्लेट्स लगानी है। तो आप अपनी पसंद से इसमें छोटी या फिर बड़ी प्लेट्स लगा सकते हैं। इसी तरह से हम इसमें छोटी-छोटी प्लेट्स लगा लेंगे। जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी हमें छोटी-छोटी प्लेट्स लगा लेनी है। तो ये जो हमने पट्टी अटैच की है ऊपर की तरफ से, उसी के ऊपर हमें ये प्लेट्स लगानी है। उसके बाद जो दूसरा पार्ट है उसके ऊपर भी हम इसी तरह से आर्म होल के ऊपर पिंस लगा लेंगे। आर्म होल के ऊपर हम पहले पिंस लगा लेंगे ताकि हमें बाद में इसमें सिलाई लगाने में आसानी हो। और इसी तरह से पट्टी के ऊपर हम दूसरी साइड का आर्म होल रखेंगे और उसमें भी हम पिंस लगा लेंगे। उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसकी हमें छोटी-छोटी प्लेट्स लगानी है। जितनी भी आपकी प्लेट्स आती है उतनी आपको प्लेट्स लगा लेनी है। तो देखिए मैंने इसमें प्लेट्स लगाकर इसे सेट कर लिया है और ये कुछ इस तरह से आएगा। अभी साइड में हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। दोनों साइड में हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है आर्म होल के ऊपर और दूसरे पार्ट में भी मैंने प्लेट्स लगाकर इसे सेट कर लिया है। तो दोनों आर्म होल के ऊपर मैंने सिलाई भी लगा दी है। अभी एक पार्ट को हम सीधा रखेंगे और दूसरे पार्ट को हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं।
तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसके आर्म होल के ऊपर तिरछी पट्टी अटैच करेंगे। तो ये मैंने तिरछी पट्टी कट की हुई है। इसे हमें सीधी साइड से ही आर्म होल के ऊपर रखना है और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे। इसी तरह से दूसरे आर्म होल के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की तरफ मोड़ देंगे। तो देखिए मैंने दोनों आर्म होल के ऊपर तिरछी पट्टी अटैच कर ली है। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और दो इंच का गैप रखते हुए हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। आप चाहे तो मेन फैब्रिक की और अस्तर की फिटिंग अलग-अलग भी कर सकते हैं। उसके बाद जो अस्तर का फैब्रिक है उसे हम डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे और नीचे का जो फैब्रिक है उसकी बॉर्डर को भी हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करने वाले हैं। तो पहले जहाँ तक हमारा अस्तर है वहाँ तक हमें निशान लगाना है। तो आपको जहाँ तक भी स्लीव अटैच करनी है वहाँ तक आप निशान लगा सकते हैं। तो मैंने जो अस्तर है मेरा वहाँ तक ही मैं स्लीव अटैच करूँगी। तो दोनों साइड से हमें निशान लगा लेने हैं। उसके बाद हम इसे मेजर कर लेंगे। जो हमने निशान लगाया है उस निशान से लेकर हमें दूसरी साइड तक इसका मेजरमेंट ले लेना होगा। तो बिल्कुल अच्छे से हमें मेजरमेंट लेना होगा। तो जितना भी आपका मेजरमेंट आता है आपको देख लेना है। तो मेरा थर्टी सिक्स इंच आ रहा है और इसी तरह से हम दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे। जहाँ तक मैंने अस्तर अटैच किया है वहाँ तक मैं निशान लगा लूँगी दोनों ही साइड से। वहाँ तक ही हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। उसके बाद ये मैंने एक्स्ट्रा जॉर्जेट का फैब्रिक लिया हुआ है और इसे मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। ऊपर से जो इसकी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो मेरी साइड है वो खुली हुई साइड है। अभी जो हमारा मेजरमेंट थर्टी सिक्स इंच आया था उसका हमें हाफ लेना है, यानी कि थर्टी सिक्स इंच का हाफ होता है अठारह इंच। तो हमें अठारह इंच पर निशान लगा लेना है। क्योंकि ये हमारा डबल फोल्ड फैब्रिक है इसलिए हमें अठारह इंच पर निशान लगाना है। उसके बाद आपको जितनी भी स्लीव की लंबाई रखनी है उतना आप निशान लगा सकते हैं। तो मैं ग्यारह इंच पर निशान लगाऊंगी। ऊपर से ध्यान रहे हमारी फोल्डेड साइड ही होनी चाहिए। तो ऊपर से पहले हमें ग्यारह इंच पर निशान लगा लेना है। उसके बाद हम ग्यारह इंच पर दूसरी साइड भी निशान लगा लेंगे।
ये हमारे स्लीव की लंबाई का निशान है। अभी इन दोनों निशानों को हम जो हमने 18 इंच पर निशान लगाया है वहाँ तक राउंड शेप देते हुए लाइन ड्रॉ कर लेनी है इस तरह से। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो ये मैंने एक ही स्लीव आपको कट करना बताया है, इसी तरह से हम दूसरी स्लीव भी कट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने एक स्लीव को कट कर लिया है। अभी ये जो राउंड वाला पार्ट है हमें इसमें स्टिच लगवानी होगी। स्टिच लगवाने पर ही इसका फॉल बहुत ही अच्छे से आता है, या फिर आप इसकी बॉर्डर को पतली सी डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लीजिएगा। अभी जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ पर हमें इस स्लीव को अटैच करना है। तो जहाँ पर भी हमने निशान लगाया है वहाँ पर हमें हाफ इंच अंदर की तरफ स्लीव को रखते हुए इसमें सिलाई लगानी है। जहाँ पर भी हमने निशान लगाया है बिल्कुल वहाँ से हमें स्लीव को लेते हुए आर्म होल के ऊपर भी हम स्लीव को अटैच करेंगे और इसी तरह से दूसरी साइड तक जो हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें स्लीव को अटैच कर देना है। या फिर आप चाहे तो स्लीव के बिल्कुल सेंटर में एक छोटा सा कट लगा लीजिएगा। उसके बाद जो हमारा शोल्डर है वहाँ पर हमें स्लीव में जो हमने छोटा सा कट लगाया था उसके ऊपर हमें रखना है, बिल्कुल शोल्डर के ऊपर। और इस तरह से हमें जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो ये स्लीव हमारी बिल्कुल बराबर से आ जाएगी। हाफ इंच अंदर की तरफ से हमें स्लीव को अटैच करना है और इसी तरह से हम दूसरी साइड में भी इस स्लीव को अटैच कर लेंगे। तो ये स्लीव हमारी अच्छे से बैठ जाएगी दोनों साइड से और ये कुछ इस तरह से बटरफ्लाई की तरह नज़र आएगी। और इसी तरह से हमने दूसरी स्लीव भी कट कर ली है और दूसरी स्लीव भी मैंने अटैच कर ली है। तो इस तरह से मैंने दोनों ही स्लीव को अटैच कर लिया है और आप देख सकते हैं इसका फॉल भी कितना अच्छे से आया है। अगर आप इसमें स्टिच करवाएंगे तो इसका फॉल बहुत ही ब्यूटीफुल नज़र आता है। अम्ब्रेला घेर की तरह ही ये स्लीव नज़र आती है। और इसी के साथ ये हमारा डिज़ाइनर butterfly sleeve top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.